नमश्यार दोस्तों यह हिरायोगी को क्या हो गया यह मूफ ला रहा है दोस्तों आज बैलून नहीं मिला था और बहुत सरी फीमिल की डिबांड आई कि सर हमें गोरा होना है सर हमारे फेस के लिए कुछ करना है तो मैं आज आपके लिए लेकर आप बड़ी अद्भुत चीजे सोच सकते हूं का ऐसा क्या करने वाले हो सर दो मिनिट की वीडियो में आप क्या फेस इतना चमक जाएगा पका बदाओं क्या करने है सुबह सोटते ही ऐसे मूफ लाएगे मूफ लाएगे ना तो आपकी मसल्स खिचेंगी तो रिंकल्स परते ना आउंको कुछ डार्कनेस हो जाती है वह ठीक हो जाएगी एक और प्रैना याँ ओ स्वारी प्रैना इमें एक क्रिया यह जो थाइरेड वाली फीमिल होती है उनके लिए अपने डाउन करना है तैंट अपने जाव बैंस जैकिन वाँ ऐसे नहीं करना में दिखा रहा हूं जैस्ट रूटेट तैन क्लॉक टैनेंटी क्लॉक फेस्पे गलोएगा अब यह देख रहों कि हिरा जी आथ क्या लगा गए वेट्टे आप यही तो राम का वान है राम वान इलाज है देखें साहब यह जो क्रीम है बहुत ही अद्बूत क्रीम है और यह प्योर अयर्वेदिक है इसमें कुछ मिला हुआ नहीं है आप समझ सकते हैं को यह बहुत अच्छी आ रही तो क्यामरे में खुशू पता है चले कि ले तो मैं ही रहा हूं इसके अंदर मिली है मुल्तानी मिट्टी और मेरे लेक्टो केला मैड क्ष्चाय। यह जाम जोगैं है कि लेक्टो केलमाइड पाओडल मुल्तानी मिट्टी इसको घर में बनाएं और अपने फीस पे सुवह-सुवह लगाएं आप उने a change उस प hakkा ँव अगर आप सुवे स्वस्थ रहना चाहते हों फेस के लिए बता रहा हूं इसमें नेम्बू है और यह स्प्राउट्स है यह सुबस्थ ब्रेकफास में ज़रूर खाया करो अगर आप सच में रहना चाहते हो यह दे लेना प्यारा इसको कभी थेंक्यू नहीं बोले दिल दे दे दूसरों को बहुत है इसको स्वस्थ रखना है खुद के लिए तो फेस अच्छा रहेगा दिल अच्छा रहेगा ऐसा अच्छा खाने खाने से तो मज़ा ही आजएगा ना राइफ के अंदर में सो दोस्तों वीडियो को देता हूं यही विराम आपको करने है दो तीन काम किनके तो बनावा लेना है ऐसे हातों बें लगाना ऐसे रखना और ऐसे अपने प्यारि से चेहरे पर लगाले लिए और मज़ा आजा एक आपको सुन्दर लगने लगोगे ला चलिकर प्रणाम ही रही चाहता है आप लोग खुश रहे सुस्त रहे सुन्दर सुन्दर चहरा कि गया है भगवान ने सबका दिया काला गुरा मेटर नहीं करता है पहली बात तों याद रखना लोगों से प्यार करने के आदर डाले है खुश से प्यार करने क्यार डाले मेरी यही प्रात्ना है आप लोग खुश रहें मुस्कुराते रहें धन्यवाद और इस वीडियो को लाइक शेर एंड कॉमेंट जरूर करें